दो दिन पहले हरियाना के क्रिश्य मंत्री जेपी दलाल ने इतना शरमनाक विचार हीन, विवेक हीन, बुद्धी हीन और समवेदन हीन बयान दिया कि उस बयान से ना सिर्फ किसान समाज का अपमान हुआ, बलकि पूरे हरियाना का भी अपमान हुआ और क्रिश्य मंत्री ने अपनी बातों से हरियाना के समाज को कलंकित करने का काम किया है और समय आने पे हरियाना का समाज हरियाना के किसान ऐसे मंत्रियों का हिसाब किताब करेंगे और उनको सबक भी सिखाएंगे दो दिन पहले हर्याना के क्रिशी मंत्री जेपी दलाल ने शहीद किसानों का मजाक उड़ाया और ठहाके लगाके वो हस रहे थे और ये कह रहे थे कि भई ये किसान सवेच्छा से मरे है उन्होंने कहा कि अगर देश की एवरिज निकाली जाए तो इतने दिनों में दो लाक में से इतने किसान तो मरना सवभाविक है और उसके बाद अंत में जब पतरकार बार बार उनसे पूछते रहे शहीद किसानों के बारे में तो अंत में किरशी मंत्री जेपी दलाल ने मजाक उड़ाते हुए कहा कि उन्हें किसानों के लिए वो हार्दिक समवेदना परकट करते है मेरे भाईयों अब समझने की बात ये है किरशी मंतरी को ये समझना चाहिए जेपी दलाल को कि आप ये कह रहे हैं कि एक नॉर्मल मौत है ये सुवेच्छा से मरे है आप अपने घर में सर्दियों में हीटर चलाके और गर्मियों में एसी चलाके कमरों में बैठते हैं और चाय की चुसकी लेके आप लंबा चोड़ा ज्यान देते हैं आप यहाँ पे सिंगू बॉडर टिक्री बॉडर गाजीपूर बॉडर शाजापूर बॉडर अन्य बॉडरों पे जहाँ पे कड़ कड़ाती ठंड में पूरी सर्दी हमारे किसान भाईयों ने खुले आसमान के नीचे काट दी उस सड़क पे काट दी जो बिलकुल सर्दी के अंदर जो ठिटूरती थी जो इस पे पूरे तरीके से जीरो डिगरी के आसपास टेंपरेचर होता था वहाँ पे उन्होंने पूरी सर्दी काट दी यदि ये मंत्री एक बार आके सिर्फ एक रात वहां पे आके काट के देख लें तो इन्हें पता चल जाएगा कि ये किसान स्वेच्छा से मरे हैं या फिर कड़कडाती ठंड में अपने हकों रधिकारों के लिए इन्होंने अपनी शहादत दी है सारे मंत्रियों को ये पता लग जाएगा ये मंत्री लोग सिर्फ एसी के बंद कमरों में बैठके बड़ी-बड़ी बातें करते हैं एक बार ये जमीन पे आके देख लें तो इनको सब मालूम चल जाएगा इनकी अकल ठिकाने आ जाएगी और इससे भी बढ़के एक बात है ये बात सिर्फ जेपी दलाल तक सीमित नहीं है कुछ दिन पहले प्रधान मंत्री भी संसद के अंदर एक विपक्ष के संसद के लिए तो आसू बहा रहे थे लेकिन अब तक हमारे प्रधान मंत्री ने इमानदारी से शहीद किसानों के लिए आसू नहीं बहाए है अब तक प्रधान मंत्री ने 220 शहीद किसानों के लिए एक भी शब्द शोक और समवेदना के लिए नहीं बोला है बड़े हैरानी की बात है ये सबी जो घटनाएं हो रही है भाजपा के लोग जिस तरीके से उटे सीधे बयान दे रहे है इससे एक बड़ा सवाल भाजपा और RSS के लोगों पर खड़ा होता है इनकी चाल चरितर पर सवाल खड़ा होता है 1942 में जब अंगरेज भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था पूरा देश उस अंदोलन के साथ था उस अंदोलन में उस अजादी की लड़ाई में हमारे हजारों लाखों नौजवान और किसानों ने अपनी कुर्बानी दी थी उस समय भी ये लोग RSS के लोग अंगरेजों का साथ दे रहे थे तो हैरानी नहीं होनी चाहिए कि आज भी जब देश का किसान समाज देश को बचाने के लिए इतना बड़ा आंदोलन कर रहा है तो उस समय ये BJP RSS के लोग हमारे शहीदों का आंदोलन कारियों का मजाक उड़ाते हैं उनका अपमान करते हैं और दूसरी बात ये समझने की है कि इनकी भाषा देखिये इन मंत्रियों की जब भाजपा के मंत्रियें भाजपा के परवक्ता हैं ये कभी किसानों को आतंकवादी कहते हैं कभी खालिस्तानी कहते हैं कभी फॉरन फंडिंग क्या रोप लगाते हैं और अब जेपी दलाल ने उन शहीद किसानों का अपमान कर दिया और कहा कि उनके लिए हार्दिक सम्वेदनाएं हार्दिक तो खुशी दी जाती है लेकिन वो यहाँ पे कह रहे हैं किसान को अपमानित करने के लिए कि हार्दिक सम्वेदनाएं तो इससे इनका चरित्तर समझ में आ जाता है इससे पता लग जाता है कि जेपी दलाल को खुशी हो रही है किसानों की शहादत से इससे बड़े दुख की बात क्या होगी कि एक परदेश का किरशी मंतरी अपने किसानों की शहादत पे खुश हो रहा है और ऐसे लोगों को जिनको भाषा की मर्यादाओं का मालुम नहीं है जिनको बोलना नहीं आता है उनको हमने अपने सर पे बठा रखा है उनको चुन के विधान सभा में भेज रखा है ये हमारे समाज की भी गलती है तो हमें ये भी समझना चाहिए कि ऐसे लोग जो शहीदों का भी सम्मान नहीं करते जो शहीदों की शहादत पे भी ठाहाके लगाके हस्ते हैं ऐसे लोग हमारे जन परतिनेदी बनने के लायक नहीं है और अब देश को भी ये तै करना चाहिए, देश की जनता को ये तै करना चाहिए कि देश की जनता किसके साथ है एक तरफ वो किसान समाज खड़ा है जो अपना पेट चीर के, जो अपना पेट काट के पूरे देश का पेट भरनेया काम करता है एक तरफ वो किसान समाज खड़ा है जिसके परिवार के ही नौजवान आज सरदों पर तैनात हैं और देश की एकता वखंडता की सुरक्षा के लिए अपने प्राणों की आहूती दे देते हैं और तिरंगे में लिपट के हमारे गाउं में वापस आते हैं तो एक तरफ तो ये किसान कौम खड़ी है जो देश की आन बान और शान के लिए अपना हर तरह का बलीदान देने के लिए तैयार है और दूसरी तरफ ये लोग खड़े हैं बीजे प्यार एसेस वाले जो शहीदों का अपमान करते हैं जो शहीदों की शहादत का मजाक उडाते हैं और शहीदों की शहादत पर ठहाके लगाके हसते हैं और कहते हैं कि शहीदों के लिए हार्दिक सम्वेदनाएं अब देश की चंता को ये तैय करना होगा कि देश की जंता किसान समाज के साथ खड़ी है या इन राजनेताओं के साथ खड़ी है जो देश को बेचने का काम कर रहे है जिन लोगों ने हवाई जाज बेच दिये एरलाइन्स बेच दिये हवाई अड़े बेच दिये बड़ी-बड़ी सरकारी कमपनिया बेच दिये वो अब किसानों की जमीन बेचना चाहते हैं तो अब देश की जंता को भी ये टै करना होगा और एक अंतिम बात मैं हरियाना के विरोधी हो गई है ये समाज विरोधी हो गई है ये बीजेपी जेजेपी की सरकार देश विरोधी हो गई है हरियाना विरोधी हो गई है और किसान विरोधी तो ये हैं है उससे पहले नौजवान विरोधी भी है ये अब समय आ गया है इस बीजेपी जेजेपी को सक्ता से बे पार दीजिये, यही हमारे हरियाना के हित में है, यही हरियाना के पूरे किषान समाज के हित में है, और अन्त में आप से निवेदन करूझा, किसान एक ता मोर्चया किसानों की आवाज और एक और जानकारी जो I.P. डलाल जिस खाफ से यह आते हैं, उस खाफ न कई दिन पहल जेपी दलाल का सामाजिक बहिशकार कर दिया था इनका हुक्का पानी बंद कर दिया था क्योंकि कुछ दिन पहले जेपी दलाल ने किसानों को आतंकवादी बताया था तो जो इनकी खाप के परधान है चौदरी भूप सिंग दलाल उनकी धक्षिता में कई दिन पहले टिकरी बॉटर पे पंचायत भी हुई थी और उस पंचायत में जेपी दलाल के सामाजिक बहिशकार का फैसला लिया गया था और आज जिस इलाके से ये जेपी दलाल आते हैं वहां भी एक बड़ी पंचायत हुई और उस पंचायत ने भी इनके इलाके के लोगों ने खुद इनके इलाके के लोगों ने ऐसे विवेक हीन बुद्धी हीन और समवेदन हीन किरशी मंतरी जेपी दलाल का सामाजिक बहिशक करने और हुका पानी बंद करने का फैसला किया है और हरियाना के लोगों ने हरियाना के किसानों ने इन लोगों का मूद तोड़ जवाब देने का काम किया है जै जवान जै किसान जै भारत